नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल के ऊपर। आज की वीडियो में दोस्तों बात करेंगे सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के बारे में और जानेंगे कि आप किस प्रकार से 300 यूनिट तक फ्री बिजली ले सकते हैं और इस योजना के तहत आपको किस प्रकार से subsidy दी जाएगी, कैसे आप अप्लाई कर पाएंगे, ये योजना क्या है, इसके लिए कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होगी और साथ ही जानेंगे आपके घर के ऊपर जो सोलर पैनल लगेंगे उसके ऊपर आपको कितना subsidy तक दी जाएगी या फिर आप कितने सोलर पैनल लगवा सकते हैं। इन सब बातों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले बात कर लेंगे PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana के बारे में। तो दोस्तों आपको पता है अभी फरवरी के अंदर पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा एक योजना स्टार्ट की गई थी, pm surya ghar Muft Bijli Yojana. इस योजना के तहत दोस्तों एक करोड़ से अधिक लोगों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली दी जाएगी और इस योजना के लिए लगभग पिचहत्तर हजार करोड़ का एक बजट पास किया गया है, यानी पिचहत्तर हजार करोड़ निवेश किया जाएगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग अपने घरों पर सोलर पैनल लगवाएं और ग्रीन एनर्जी का ज्यादा से ज्यादा उपयोग हो। क्योंकि दोस्तों सरकार भी अभी ग्रीन एनर्जी के ऊपर और ध्यान दे रही है और ज्यादा से ज्यादा ग्रीन एनर्जी का उपयोग लाने जा रही है। इसके लिए दोस्तों सरकार नई नई योजना चला रही है, जैसे खेतों के लिए कुसुम योजना चलती है या फिर सोलर पंप योजना चलती है, और ऐसे ही घरों के लिए अभी पहले रूफटॉप योजना थी, वही अब पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत चल रही है और एक करोड़ से अधिक लोगों को इसका लाभ दिया जाएगा, जिससे वे अपने घर के ऊपर एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट का सोलर पैनल लगवाकर मुफ्त में बिजली ले सके और साथ ही ज्यादा बिजली जनरेट करके वो सरकार को भी वापस दे सके। तो सबसे पहले बात आएगी कोई भी पर्सन यदि मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठाना चाहता है तो इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो दोस्तों सबसे पहले हमने आपको बता दिया एक करोड़ से अधिक लोगों को इस योजना का लाभ दिया जाएगा और इस योजना के लिए लगभग पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया गया है, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को मुफ्त में बिजली दी जा सके और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर ज्यादा से ज्यादा विकास किया जा सके। तो दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो कोई पर्सन जो इस स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो एक इंडियन सिटीजन होना चाहिए, यानी भारतीय नागरिक होना चाहिए। इसके साथ उसकी पारिवारिक आय यानी जो एनुअल इनकम है उनके परिवार की वो डेढ़ लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए और कोई भी गवर्नमेंट जॉब नहीं होनी चाहिए। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कोई भी पर्सन यदि पीएम घर सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठाना चाहता है तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा। अब बात आएगी दोस्तों यदि कोई पर्सन यदि सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत subsidy का लाभ लेना चाहता है तो किस प्रकार से उसको subsidy दी जाएगी। तो दोस्तों आपको बता दूं इस योजना के तहत एक किलोवाट, दो किलोवाट और तीन किलोवाट तक के सोलर पैनल आपके घर पे लगाए जाएंगे। इसके अंदर दोस्तों यदि subsidy की बात करें, इस योजना के तहत दोस्तों subsidy की बात करें तो दोस्तों यदि किसी पर्सन के घर के अंदर यदि ए जीरो से डेढ़ सौ यूनिट तक पर मंथ के हिसाब से बिल आता है बिजली का, तो उसको एक किलोवाट से दो किलोवाट के बीच सोलर पैनल लगवाने पड़ेंगे और उसके लिए उसको तीस हजार से साठ हजार रुपए तक की subsidy दी जाएगी। यानी एक किलोवाट पे तीस हजार रुपए, दो किलोवाट पे साठ हजार रुपए दिए जाएंगे। और दोस्तों यदि आपके घर डेढ़ सौ यूनिट से तीन सौ यूनिट के बीच बिल आता है बिजली का, तो आपको दो किलोवाट से तीन किलोवाट के बीच सोलर पैनल लगवाने पड़ेंगे, जिससे आपको साठ हजार रुपए से अठहत्तर हजार रुपए के बीच subsidy दी जाएगी। और यदि आपके घर में तीन सौ यूनिट से ज्यादा बिल आता है तो आपको तीन किलोवाट का सोलर पैनल लगवाना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अठहत्तर हजार रुपए की subsidy दी जाएगी। और दोस्तों यदि आप तीन किलोवाट से ऊपर सोलर पैनल लगवाते हैं तो आपको पर किलोवाट के हिसाब से अट्ठारह हजार रुपए subsidy दी जाएगी। यानी आप जितना ज्यादा ऊपर जाएंगे आपको पर किलोवाट के हिसाब से अठारह हजार रुपए subsidy दी जाएगी। आप कितना बड़ा सोलर पैनल लगवा सकते हैं। तो दोस्तों ये subsidy है। यदि कोई पर्सन यदि अपने घर में pm surya ghar yojana के तहत अपने मुफ्त में बिजली लेना चाहता है तो इस प्रकार से subsidy दी जाएगी और इस प्रकार से सोलर पैनल लगाए जाएंगे और दूसरा उसके अंदर एक मीटर भी लगाया जाएगा जिससे आपकी यूनिट चेक हो सके और उसके बाद ही आपको इसके subsidy दी जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं यदि आप pm surya ghar Muft Bijli Yojana का लाभ उठाना चाहते हैं तो इसके तहत क्या आप किस प्रकार से प्रोसीजर है, आप किस प्रकार से अप्लाई कर पाएंगे या फिर कहां तक आपका इंस्टॉलेशन हो जाएगा सोलर पैनल का। तो दोस्तों सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आप मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ डाल के अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। फिर आपको मिलेगा यूजर आईडी और एक पासवर्ड, वो डाल के दोस्तों आपको अप्लाई करना है। यानी सेकंड स्टेप के अंदर आपको रूफटॉप सोलर योजना के लिए अप्लाई करना है, जिसके अंदर दोस्तों आपको सभी डिटेल भरनी है, सभी डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं और आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों थर्ड स्टेप के अंदर आपको टेक्निकल अप्रूवल लेना पड़ेगा। दोस्तों इसके अंदर आपको बता दूं, जिस भी डिवीजन से, जिस भी विभाग से आपके घर बिजली आती है उसके अंदर आपका फॉर्म अप्रूवल होगा। अप्रूवल होने के बाद दोस्तों आपको वेंडर सिलेक्ट करना पड़ेगा। दोस्तों अप्रूवल से पहले आपको कोई भी सोलर पैनल नहीं दिया जाएगा। अप्रूवल होगा उस डिवीजन के अंदर, उस विभाग के अंदर, उस बिजली विभाग के अंदर जहां पर आप, जहां से आपके घर के अंदर बिजली आती है। अप्रूवल होने के बाद दोस्तों आपको वेंडर सिलेक्ट करना पड़ेगा। वेंडर के अंदर दोस्तों आप अपने हिसाब से प्लांट इंस्टॉलेशन और वेंडर सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको वेंडर सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद आपका घर के ऊपर जो भी आपने सिलेक्ट किया है दो किलोवाट तीन किलोवाट वो सोलर पैनल इंस्टॉल किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों डिस्कम द्वारा इंस्पेक्शन की जाएगी कि आपके घर के अंदर जो सोलर पैनल लगा है वो सही है या फिर आपके घर के अंदर जो बिजली आती है उसका मीटर चेक किया जाएगा, फिर आपको आपका मीटर चेंज किया जाएगा, ऐसे इंस्पेक्शन किया जाएगा और आपके घर के अंदर जो भी मीटर है वो चेंज किया जाएगा। फिर दोस्तों प्रोजेक्ट कमीशनिंग स्टेटस दिया जाएगा, यानी आपके घर के अंदर जो भी सोलर पैनल इंस्टॉल किया गया है उसके साथ जो भी मालिक है जिसका नाम से सोलर पैनल इंस्टॉल किया गया है उसके साथ उसकी फोटो ली जाएगी और स्टेटस दिया जाएगा कि ये सही प्रकार से काम कर रहा है, उसी के घर में लगा है, सब कुछ चेक किया जाएगा। फिर दोस्तों आपकी subsidy के लिए एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा और वो आपको पोर्टल के ऊपर अपलोड करना है। पोर्टल के ऊपर अपलोड करने के बाद पूरी डिटेल करेक्ट करनी है। यदि आपने कोई डिटेल करेक्ट नहीं की, करेक्ट करनी है और आपको subsidy रिलीज की जाएगी। तो ये प्रोसीजर दोस्तों, इसलिए दोस्तों आप email ID, mobile number, data correct भरें। यदि इनकरेक्ट होगा तो आपकी subsidy रिलीज नहीं की जाएगी। इसलिए दोस्तों सभी चीजें आप इस प्रकार से भरें कि आपको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों ये प्रोसीजर रहेगा। यदि आप पीएम सूर्य घर फ्री मुफ्त मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो ये प्रोसीजर रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब बात आएगी दोस्तों यदि आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो आपकी आईडी प्रूफ के तौर पर आपका Aadhaar card, PAN card, voter card हो सकता है। आपके पास एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, एनुअल इनकम का प्रूफ होना चाहिए, ration card, electricity bill, mobile number, email ID, photograph सब कुछ होना चाहिए। उसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपने घर पे सोलर पैनल इंस्टॉल करवा सकते हैं। अब बात आई दोस्तों यदि आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो इसके लिए आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इसके लिए पोर्टल बनाया गया है, वहां से आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों हम आपको अप्लाई करके नहीं दिखा सकते क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगा। हम आपको अप्लाई करके दिखाएंगे तो यदि आपके कमेंट ज्यादा आएंगे अप्लाई के लिए तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर ही आपको अप्लाई करके दिखा देंगे पूरा फॉर्म कि आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं और किस प्रकार से सोलर पैनल ले सकते हैं। तो दोस्तों वैसे हम आपको बता दें इनका जो पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का पोर्टल है, नेशनल पोर्टल, इसके ऊपर जाएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा और इंटरफेस के अंदर आपको क्विक लिंक तीन दिखाई देंगे। सबसे पहला अप्लाई का, दूसरा subsidy स्ट्रक्चर का, तीसरा इम्प्लीमेंट वेंडर का। ठीक है दोस्तों, तो ये इस प्रकार से आप अप्लाई भी कर सकते हैं। subsidy का स्ट्रक्चर जैसे हमने आपको पहले बता दिया वो भी देख सकते हैं और यहाँ से आप वेंडर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सब कुछ यहाँ से आप देख सकते हैं कि आप कौन कौन सा वेंडर यूज कर सकते हैं या फिर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पोर्टल से आप अप्लाई कर सकते हैं। हम आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर दिखाएंगे पूरा पूरा कि किस प्रकार से आप अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों आपको बता दूं यदि आपके पास पैसे नहीं है इसके लिए तो दोस्तों आप बैंक से loan भी ले सकते हैं। ये फैसिलिटी भी दोस्तों दी गई है। और दोस्तों हम आपको बता दें आप एसबीआई बैंक से loan ले सकते हैं, इंडियन बैंक से loan ले सकते हैं, बड़ौदा बैंक ऑफ बड़ौदा से loan ले सकते हैं। ऐसे कई सारे बैंक है जो इसके लिए loan दे रहे हैं। आप उन बैंक से लगभग 10 लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। 5 साल के अंदर आपको वो loan वापस करना है। और उसके अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो उसके अंदर आपको 9.6% से 10.65% तक आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ेगा। सिविल स्कोर बढ़िया होना चाहिए आपका। आप एसबीआई बैंक या फिर IDI, IDBI bank, HDFC bank, इनसे loan अप्लाई कर सकते हैं। ये फैसिलिटी भी है जिससे आपको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप 10 लाख का loan लेके ये भी अप्लाई कर सकते हैं। और मैक्सिमम लिमिट है दोस्तों, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन पर्पज आपका सोलर रूफटॉप फाइनेंस स्कीम के तहत ही दिया जाएगा, तो वो योजना आपके काम आएगी। तो इस प्रकार से आप loan लेके ये अप्लाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ उठा सकते हैं और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर loan ले सकते हैं। दोस्तों यदि आपको अप्लाई करके दिखाना है तो आप कमेंट में बॉक्स में कमेंट कर देना, हम नेक्स्ट वीडियो में ही आपको अप्लाई करके दिखा देंगे। ठीक है दोस्तों, यदि आपका इसके बारे में कोई भी सवाल या फिर क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि हमारे चैनल पर नए हैं और किसी भी स्कीम से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।